हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास सिक्स की जो आपकी मैथ्स की न्यू बुक है गणित Prakash, उसका chapter number seven fraction. So अभी तक हमने फ्रैक्शन के बारे में पढ़ा था, उसकी लोएस्ट टर्म में आप कैसे लेकर आ सकते हो, देन मिक्स फ्रैक्शन कौन सी होती है, ये सब चीज़ें हम हमने अभी तक देखी। अब हम करने वाले हैं कंपेयरिंग फ्रैक्शन, कि हम कंपेयर कैसे कर सकते हैं, कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं कि कौन सी फ्रैक्शन बड़ी है और कौन सी छोटी है, कंपेयर कैसे करेंगे उनको। सो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर दिया है फोर बाय फाइव और सेवन बाय नाइन, इन दोनों में से कौन सी बड़ी है, ग्रेटर कौन सी है। It can be difficult to compare two such fraction directly. So ऐसी फ्रैक्शन को डायरेक्टली कंपेयर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। However we know how to find fraction equivalent to two fraction with the same denominator. हम सेम डिनोमिनेटर से फ्रैक्शन इक्विवेलेंट फाइंड आउट कर सकते हैं, जैसे अभी ऊपर करते आ रहे थे, सो, वैसे ही हम करेंगे। तो क्या करना है, ये डिनोमिनेटर लेना है आपको, जो दूसरी वाली जैसे फोर बाय फाइव, इसका डिनोमिनेटर क्या है फाइव, तो इसकी मल्टीप्लाई आप करोगे इससे, और इसका डिनोमिनेटर क्या है नाइन, नाइन वाले का मल्टीप्लिकेशन करोगे इससे। अब ये क्या हो गया thirty six by forty five, ये क्या हो गया thirty five by forty five. अब डिनोमिनेटर हो गया दोनों का सेम, सो दोनों का डिनोमिनेटर सेम होने के बाद आपको सिर्फ देखना है न्यूमिरेटर, किसका न्यूमिरेटर यहाँ पर बड़ा है, तो किसका बड़ा है थर्टी सिक्स बड़ा है, सो थर्टी सिक्स बड़ा है तो इसका मतलब ये ही जो है आपकी फ्रैक्शन भी बड़ी होगी। सेम इसी तरह से आपको यहाँ पर करना है सेवन बाय नाइन और ट्वेंटी वन, ठीक है। तो अब हमें इसको करना है इक्वल। अब दो तरीके से इसको इक्वल कर सकते हो, एक तो नॉर्मली जैसे इसके फ्रैक्शन की मल्टीप्लाई की इससे, ठीक है। दूसरा आप क्या कर सकते हैं, इनका कोई कॉमन मल्टीपल ढूंढ सकते हैं जो दोनों टेबल में आता है, जैसे नाइन और ट्वेंटी वन, डिनोमिनेटर का ही ढूंढना है। सो अब नाइन के हम लिखेंगे twenty seven, forty five, fifty four and ये, ठीक है। अब इसी तरह से हम लिखेंगे ट्वेंटी वन के भी कॉमन फैक्टर्स, सॉरी मल्टीपल्स। अब देखो इन दोनों का कॉमन मल्टीपल क्या आ रहा है, जो सबसे पहले कॉमन मल्टीपल है सिक्सटी थ्री, यानी कि हम इन दोनों जो मल्टीपल्स हैं, ये दोनों चीज़ें हैं, इनको किस में चेंज कर सकते हैं, डिनोमिनेटर को 63 में चेंज कर सकते हैं। सो 63 में चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इसको तो मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी सेवन से और इस फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी थ्री से। आप कैसे भी चेंज कर सकते हो, जस्ट आपको क्या करना है, डिनोमिनेटर आपका सेम बनाना है। आप कॉमन मल्टीपल ढूंढ सकते हो या फिर एक ही नंबर से देख सकते हो कि एक ही फ्रैक्शन को मल्टीप्लाई करना पड़े, दूसरा ईजिली आ जाए। देन उसके बाद में जैसे ही आपके फ्रैक्शन इक्वल हो जाएंगे, डिनोमिनेटर इक्वल हो जाएगा, आपको न्यूमरेटर चेक करना है, जो सा बड़ा न्यूमरेटर है वो ही फ्रैक्शन भी आपका बड़ा होगा। तो इसमें करना क्या है, first of all given fraction को इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में चेंज करना है, so that they are all are expressed in the same denominator, ताकि वो सेम डिनोमिनेटर से आ जाए, यानी कि उनकी फ्रैक्शनल यूनिट क्या हो जाए सेम। Then उनको आपको करना है कंपेयर। अलग अलग तरीके से आप इनको कर सकते हो। उसके बाद आते हैं आपके क्वेश्चन आंसर्स। अब हमें करना है इन फ्रैक्शन को कंपेयर कि कौन सी बड़ी है कौन सी छोटी है। तो हम क्या करेंगे, हम कुछ नहीं करने वाले। मैंने क्या बोला था, इनका जो डिनोमिनेटर है एट बाई थ्री और फाइव बाई टू, इन दोनों डिनोमिनेटर को सेम कर दो। अब सेम करने का सबसे ईजी तरीका क्या है, इसके डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पर और इसके डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई कर दो यहाँ पर। दोनों जगह मल्टीप्लाई होनी चाहिए, एक जगह नहीं। ये हो गया सिक्सटीन बाई सिक्स, ये हो गया फिफ्टीन बाई सिक्स, दोनों सेम हो गए। तो अब जो न्यूमिनेटर बड़ा है वही नंबर बड़ा होगा। न्यूमिनेटर किसका बड़ा है, सिक्सटीन बाई सिक्स का बड़ा है, तो ये ही आपका क्या हो जाएगा, एट बाई थ्री हो जाएगा बड़ा। सेम हम फोर बाई नाइन और थ्री बाई सेवन के लिए करेंगे। इसका डिनोमिनेटर क्या है, सेवन, तो इन दोनों को हम मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से। इसका डिनोमिनेटर क्या है, नाइन, तो थ्री बाई सेवन को मल्टीप्लाई करेंगे नाइन से। डिनोमिनेटर दोनों का क्या आ गया, सिक्सटी थ्री, ठीक है। तो अब डिनोमिनेटर से तो कोई लेना देना नहीं है, तो सेम आ गया। अब हमें देखना है न्यूमिनेटर कौन सा बड़ा है, ट्वेंटी एट वाला, और ट्वेंटी एट वाले का नंबर क्या है, फोर बाई नाइन, तो यही नंबर हो जाएगा आपका बड़ा। नेक्स्ट आपका दिया है इसी तरह से ये। अब देखो यहाँ पर इन्होंने क्या किया, यहाँ पर इन्होंने किया कुछ और, ठीक है। हम वो नहीं करने वाले हैं, हम नॉर्मली जैसे हम कर रहे थे वैसे ही करेंगे। सेवन बाय टेन इन्होंने एलसीएम फाइंड आउट किया, हम नॉर्मली करेंगे। मैंने क्या बोला था, डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई कर दो इससे, ओके। सेम यहाँ पर नाइन बाय फोर्टीन की मल्टीप्लाई इसके डिनोमिनेटर से होगी, टेन मल्टीप्लाई बाय टेन, तो इसी तरह से आप इसको करोगे, ठीक है। नाइन बाय फोर्टीन और सेवन बाय टेन, सो ये तो हो गया नाइनटीन और वन फोर्टी, ये हो जाएगा आपका फोर्टीन सेवन से कितना होता है, eight two seven ninety eight, ninety eight by one forty. Denominator मेरा सेम हो गया, मुझे तो यही चाहिए था, मेरा तो काम हो गया। अब ये मेरा बन रहा है one ninety eight by one forty and ninety by one forty, कौन सा बड़ा है, ये वाला। जब डिनोमिनेटर सेम हो जाए तो हमें सिर्फ फ्रैक्शन न्यूमरेटर देखना जो सा बड़ा है। तो ये न्यूमरेटर, ये फ्रैक्शन किसका है, इसका है, तो यानी कि ये वाला नंबर बड़ा है। इस तरह से आप इजीली इनको कर सकते हो। सेम यहाँ पर देखो, अब इनो इनमें क्या है, इनमें तो ऑलरेडी डिनोमिनेटर आपका सेम है, तो इसमें तो कुछ नहीं करना, सिर्फ फ्रैक्शन चेक करो कौन सी बड़ी है, ट्वेल्व बड़ी है तो ये वाला बड़ा हो गया। सेम यहाँ पर करना है नाइन बाय फोर और फाइव बाय टू। अब आप दोनों चीज़ इसमें कर सकते हो, पहले हम पहले वाले तरीके से करते हैं।
नाइन बाई फोर दूसरे वाले का डिनोमिनेटर क्या है? Two eighteen by eight okay five by two इसका डिनोमिनेटर यहाँ पर क्या था डिनोमिनेटर? फोर तो फोर से मल्टीप्लाई कर दिया। ट्वेंटी और एट सेम आ गया। एटीन बाई एट और twenty by eight denominator same आ चुका है। तो अब आपको देखना न्यूमिनेटर किसका बड़ा है, किसका बड़ा है, इसका बड़ा है। ये किसका था? फाइव बाई टू का। तो नंबर भी क्या बड़ा होगा? फाइव बाई टू एक तो हो गया ये तरीका। इसमें दूसरा वे आप कैसे ले सकते हो? देखो, यहाँ पर नाइन बाई फोर है और यहाँ फाइव बाई टू है। तो क्या मैं इसको टू से मल्टीप्लाई करके फोर के इक्वल नहीं बना सकती? बना सकती हूँ तो आप वो भी कर सकते हो, ठीक है? सो टेन बाई फोर हो गया। अब नाइन बाई फोर और टेन बाई फोर तो कौन सा बड़ा है? टेन बड़ा है। बड़ा हर बार वही आएगा। आप जैसे आपको ईजी लगे ना वैसे करो। अभी तक सिर्फ़ ये देखो कि डिनोमिनेटर को मल्टीप्लाई कर दो, उधर वाले को उधर से और उधर वाले को उधर से, यानी कि इस वाले को इससे और इस वाले को इससे। और जब भी मल्टीप्लाई करोगे तो न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों से करना है, एक से नहीं करना, एक से करोगे तो गलत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है write the following factors fraction in ascending order उन्हें कहाँ लिखना है आपको? असेंडिंग ऑर्डर में लिखना है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा? सबसे पहले तो इनके सबके फ्रैक्शन हमें इक्वल करने हैं। तो हम पहले टेन फाइव और फिफ्टीन इन तीनों के क्या फाइंड आउट करते हैं? या तो आप कर सकते हो एलसीएम फाइंड आउट ठीक है? या फिर आप क्या करोगे? इनके मल्टीपल्स फाइंड आउट करो। ट्वेंटी थर्टी फाइव का क्या हो जाएगा? Five ten fifteen twenty twenty five thirty. इसमें भी थर्टी आ गया, इसमें भी देखते हैं, इसमें भी थर्टी आ गया। तो तीनों का कॉमन मल्टीपल क्या हो गया? थर्टी। अब आपको क्या करना है, ये जो आपकी टर्म्स दी हैं, इनमें जो डिनोमिनेटर है उसको आपको थर्टी बनाना है। सो, जैसे टेन की मल्टीप्लाई किससे करनी पड़ेगी थर्टी के लिए? थ्री से। तो जिसकी मल्टीप्लाई आप डिनोमिनेटर से करोगे, न्यूमिनेटर से भी उसी की मल्टीप्लाई करनी है। ट्वेंटी वन बाई थर्टी हो गया, सेम इसकी मल्टीप्लाई टू से करनी पड़ेगी। Thirty, twenty two by thirty, twelve by thirty. अब देखो डिनोमिनेटर सेम हो गया। अब जस्ट आपको चेक करना है कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है। जो न्यूमिनेटर बड़ा है उसकी यूनिट भी बड़ी होगी। सो, सबसे छोटा है ट्वेल्व, then twenty one और फिर सबसे बड़ा हो जाएगा ट्वेंटी टू। एंड then इसको लिखोगे जो पहले वाली फॉर्म थी उसी में। ट्वेंटी टू का मतलब है इलेवन बाई फिफ्टीन, इसका मतलब है टू बाई फाइव, ये सबसे फ़र्स्ट वाला और ये है seven by ten. Next question देखते हैं। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो इनका एलसीएम फाइंड आउट करना है या फिर कॉमन मल्टीपल। अब एलसीएम कैसे फाइंड आउट करते हैं वो देखते हैं। देखो ट्वेंटी फोर सिक्स ट्वेल्व, ओके, सबसे छोटा नंबर जो इनको डिवाइड करता है, तीनों को डिवाइड करने वाला, ठीक है। वैसे दो को भी आप ले सकते हो, एक को भी ले सकते हो, ठीक है, लेकिन आ, कोई भी नंबर, जैसे मैंने लिया टू, टू इन सबको डिवाइड कर रहा है, three and four, sorry six आएगा। देन फिर से देखो इन तीनों को डिवाइड करने वाला नंबर टू, टू तीनों को नहीं कर रहा लेकिन आधों को तो कर रहा है। सो टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, टू इसको डिवाइड नहीं करता, जिसको डिवाइड नहीं करता उसको आपको लिख देना है as it is okay then six six को डिवाइड करता है टू यस कौन से नंबर पे आता है? टू थ्री ज़ार तो यहाँ पर आएगा थ्री अब देखो किसमें जा रहे हैं थ्री के टेबल में आ रहे हैं ना सो थ्री से कर देते हैं थ्री टू ज़ार टेन वन वन अब अकेला टू बच गया तो इसका भी कर देते हैं। अब इन नंबर की मल्टीप्लाई आपको करनी है two into two into three into two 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 ज़ा फोर फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर तो ये आ गया आपका L C M lowest common multiple ये है इनका एल सी एम ठीक है? अब आपको क्या करना पड़ेगा? ये जो नंबर्स दिए यानी कि ये तो ट्वेंटी फोर है, इसमें तो कुछ नहीं करना हमें। सिक्स को ट्वेंटी फोर बनाना है, कैसे बनेगा? यानी कि सिक्स के टेबल में ट्वेंटी फोर देखो कब आता है? फोर पर। तो ऊपर और नीचे न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फोर हो गया। सेम इसके लिए ट्वेंटी फोर बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? टू से मल्टीप्लाई। सो ये हो गया। अब देखो कौन सा सबसे छोटा है। तो सबसे छोटा यहाँ पर है फोर्टीन, उसके बाद आएगा आपका नाइनटीन और उसके बाद आएगा आपका ट्वेंटी। सो इस तरह से आप इनको लिख सकते हो असेंडिंग ऑर्डर में। अब लिखना है डिसेंडिंग ऑर्डर में तो सेम पहले ही हम क्या करेंगे, इन सब का एलसीएम फाइंड आउट करेंगे। तो क्या नंबर है आपके? Sixteen, eight, four, thirty two. सबसे पहले टू पर, क्योंकि सबसे छोटा नंबर इजीली हम डिवाइड कर लेते हैं। टू पे सिक्सटीन कौन से नंबर पे आता है? एट पर। टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर एंड सिक्सटीन। फिर से टू पर, टू फोर ज़ा, टू टू ज़ा, टू वन ज़ा, टू एट ज़ा। फिर से टू पर, मतलब आपको डिवाइड करते रहना। टू टू ज़ा वन एट फोर। कब तक डिवाइड करोगे? जब तक आपका आंसर वन ना आ जाए तब तक। यहाँ तो टू ही बच गया, अभी एक और चाहिए। तो अब आ गया हमारा हर जगह वन वन। अब ये जो यहाँ पर आंसर्स आए हैं उन सब की करोगे आप मल्टीप्लाई। सो टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू। तो आंसर क्या आ गया हमारा? थर्टी टू। यानी कि इन सबको हमें क्या बनाना है? थर्टी टू बनाना है। तो पहले वाले को थर्टी टू बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई की, और जिसको आप डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करोगे न्यूमरेटर से भी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। सेम एट के लिए क्या करना पड़ेगा? एट को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फोर से थर्टी टू बनाने के लिए। एट को फोर से कर रहे हैं तो न्यूमरेटर को भी फोर से करना पड़ेगा। सेम इसी तरह से फोर है, फोर को एट से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, और ये तो है ही थर्टी टू, तो इसमें तो कुछ नहीं करना है। देखो बिल्कुल सेम है ना ऐसे ही। अब सबसे बड़ा क्या बना? न्यूमरेटर हमें सबके मिल गए, डिनोमिनेटर मिल गया सबका थर्टी टू। अब थर्टी टू के बाद अब सिर्फ हमें देखना है नंबर कौन सा सबसे छोटा है, लेकिन यहाँ क्या है डिसेंडिंग ऑर्डर, तो सबसे बड़ा कौन सा है पहले? ये सबसे बड़ा है वन ज़ीरो फोर, ये किसका था? थर्टीन बाई फोर का। Then fifty by two ये वाला, ये किसका है? ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटीन। उसके बाद आता है twenty eight by thirty two, seven by eight का, और लास्ट में आएगा ये नंबर। सो ये हो गए इनके डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है। इस तरह से आप इनको लिख सकते हो।
अब सेम इसी तरह से इसका फाइंड आउट करोगे, जब इसका एलसीएम आप ऐसे फाइंड आउट करोगे, टू टू ज़ा फोर, फाइव, जिससे डिवाइड नहीं होता, जैसे देखो फाइव अब टू के टेबल में नहीं आता, टू से डिवाइड नहीं हो रहा, तो उसको एज इट इज़ छोड़ दो, उसमें कुछ नहीं करना है। तो फाइव एज इट इज़ आ गया, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू टू ज़ा फोर, फिर से टू पर वन फाइव थ्री वन। अब थ्री के टेबल में फाइव तो नहीं आता है, तो फाइव को एज इट इज़ छोड़ दिया, जो जिसके टेबल में नहीं आता उससे हमें कुछ नहीं करना, उसको वैसे के वैसे छोड़ दो। देन यहाँ पर हमारा एलसीएम आ गया सिक्सटी। अब सिक्सटी एलसीएम आया तो इन सबको हमें क्या बनाना पड़ेगा, सिक्सटी। तो फोर की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी फिफ्टीन से, फाइव की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी ट्वेल्व से, ट्वेल्व की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी फाइव से, और फोर की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी फिफ्टीन से। अब अगर आपको ना पता चले कि हम किस नंबर से मल्टीप्लाई करके फाइंड आउट कर सकते हैं कि किससे मल्टीप्लाई करने, जैसे कि फोर तो बहुत छोटा हो गया, अब सिक्सटी पर लाने के लिए हम कैसे पता करें, तो जो आपका एलसीएम है उसको डिनोमिनेटर से डिवाइड कर दो। फोर वन ज़ा फोर, टू ज़ीरो, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, यानी कि फोर को अगर आपको सिक्सटी बनाना है तो जो कोशेंट आता है उससे मल्टीप्लाई करनी होती है। तो इस तरह से आप इजीली कर सकते हो। यहाँ से फिर आपको इनको डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख देना है। नाउ नेक्स्ट है addition and subtraction of fraction. Fraction को ऐड और सब्ट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं? Meena's father made some chikkis, Meena ate one by two of it. तो मीना के फादर ने कुछ चिकीज बनाई और मीना ने उसमें वन बाई टू यानी कि हाफ खा ली। And her younger brother ate one by four, उसके यंगर ब्रदर ने वन बाई फोर यानी कि इतना पार्ट खा लिया, ठीक है। How much of the total chikki did Meena and her brother eat, तो टोटल उन्होंने कितनी खाई। So we can arrive at the answer by visualising it. हम विजुअलाइज करके इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। मीना ने हाफ खाया, यानी कि अगर टोटल दो पार्ट थे तो उसका आधा उसने खा लिया, यानी कि दो पार्ट उसने खा लिए। देन उसके भाई ने भी एक पार्ट खा लिया। तो अब देखो टोटल पार्ट का कितना उन तीनों दोनों ने खाया, ये मीना का है और ये उसके भाई का है। तो टोटल जो है ये आपका वन बाय टू था, ये वन बाय फोर था। तो जब भी आपको fractions को ऐड करना होता है तो उसके लिए क्या चाहिए होता है, आपका जो डिनोमिनेटर है वो सेम होना चाहिए। चाहे आप ऐड कर रहे हो या सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, डिनोमिनेटर क्या चाहिए, सेम चाहिए। तो अब यहाँ पर देखो, क्या मैं इन दोनों को ये नहीं लिख सकती one by four and one by four, बात तो सेम ही है ना। यहाँ पर टोटल फोर पार्ट्स थे, फोर में से टू पार्ट्स जो है उसने खाए, तो one by four, one by four और एक उसके भाई ने, सो टोटल कितना हो गया three by four. So total अभी उनके पास टोटल रिमेनिंग चिकी कितनी कितनी बची है, एक ही पार्ट बचा है, तो वन बाय फोर पार्ट जो है अभी बचा है। Adding fraction with the same fractional unit और डिनोमिनेटर, सेम फ्रैक्शनल यूनिट से जो यूनिट होती है यहाँ पर, इससे कैसे ऐड करोगे, जैसे two by five, one by five, बहुत ईजी है।
आपको ऐड करना है इनको, ठीक है। तो जब फ्रैक्शनल यूनिट यानी कि जब आपका डिनोमिनेटर सेम होगा तो आपको सिर्फ जो न्यूमिरेटर है उसको ऐड करना है, डिनोमिनेटर को एज इट इज़ रख देना। डिनोमिनेटर में कभी भी चेंज नहीं होगा एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के टाइम पे, वो डायरेक्ट एज इट इज़ आपका लिखा जाएगा। सो, यहाँ पर देखो रिप्रेजेंट किया इन्होंने टू बाय फाइव पार्ट्स और यहाँ पर वन बाय फाइव पार्ट, दोनों को मिला देंगे तो कितना आ जाएगा three by five parts. Adding the two given fraction is the same as finding out the total number of shaded part. So इन दोनों को ऐड करने का मतलब क्या है, टोटल फाइंड आउट करना कि कितने पार्ट पे शेड है। तो कितने पार्ट पे है, दो पार्ट पहले वाले और एक अब, तो कितने पार्ट्स पे हो गया थ्री बाय फाइव पार्ट्स पे। सेम यहाँ पर है, फोर पार्ट्स पे यहाँ पर फिगर पे क्या किया गया है, कलर किया गया है और नीचे सिक्स पार्ट्स पर किया गया है। तो टोटल हम कैसे करेंगे, फोर और सिक्स दोनों को ऐड कर देंगे टेन, और नीचे क्या रहेगा, नीचे तो हमारा टोटल जो डिनोमिनेटर दोनों में था वो ही रहेगा जो था seven. In this case the total number of shaded part is ten. Total number कितना हो गया शेडेड पार्ट का, टेन हो गया। And each shaded part represent the fractional unit one by seven, और हर एक पार्ट कितना है वन बाय सेवन का है, हर एक पार्ट जितने भी है सारे। So ten shaded part together represent the fractional ten by seven. तो किसको रिप्रेजेंट करते हैं, टेन बाय सेवन को रिप्रेजेंट करते हैं, और इस तरह से आप उनको मिक्स यूनिट में भी कर सकते हो, ठीक है। Try adding four by seven and six by seven using a number line. अब नंबर लाइन से कैसे करेंगे हम, uh, तो यहाँ पर हम अपनी नंबर लाइन बना लेते हैं इस तरह से। ये हो गई हमारी नंबर लाइन। सो ज़ीरो वन और टू, ओके। अब हमें इसे कितने पार्ट्स में डिवाइड करना है, सेवन इक्वल पार्ट्स में। यहाँ की क्या लिखा है, सेवन, ठीक है। तो सेवन पार्ट्स में डिवाइड करना है। One two three four five six, ये हो गया हमारा थोड़ा सा छोटा, थोड़ा ज़्यादा कर लेते हैं। One, one by seven, two by seven, three by seven, four by seven, five by seven, six by seven, okay. उसके बाद क्या था, ये हो गया आपका सेवन बाय सेवन। हमें कितना ऐड करना है, आगे भी तो ऐड करना है ना हमें, फोर और ऐड करने हैं उसके अंदर, eight by seven, nine by seven and seven seven ही रहेगा ये आपका, ten by seven, eleven by seven, और ये कहाँ तक जाएगा आपका टू तक जाएगा, जहाँ पर आपका हो जाएगा फोर्टीन बाय सेवन। अब आपको ऐड करना है four plus six, so one two three four, four तो ये हो गए, six, one two three four five six, तो टोटल कितने हो गए टेन बाय सेवन। तो इस तरह से आप इनको नंबर लाइन पे भी चेक कर सकते हो और आंसर क्या सेम आया है, सो यस आंसर हमारा सेम है। नेक्स्ट इन्होंने दिया है adding fraction with different fractional unit. अब डिफरेंट जो आपके दिया होगा डिनोमिनेटर उसको आपको करना है। To add the add fraction with different fractional unit, first convert the fraction into two equivalent fraction with the same denominator. सबसे पहले हमें उसे चेंज करना पड़ेगा इक्विवेलेंट फ्रैक्शन में। जैसे हमारा था one by four and one by three, तो पहले हमें क्या करना है, दोनों का जो डिनोमिनेटर है उसको सेम बनाना है। दो तरीके हैं, या तो आप उनका कॉमन मल्टीपल फाइंड आउट करो। दूसरा सबसे इजी क्या है, जो पहले वाले का डिनोमिनेटर है, जैसे वन बाय फोर और वन बाय थ्री, दो यूनिट्स हैं, इसका डिनोमिनेटर क्या है फोर, इसकी मल्टीप्लाई कर दो इससे, ठीक है। सेम इसका डिनोमिनेटर क्या है थ्री, और इस डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई कर दो पहले वाले से। दोनों जगह मल्टीप्लाई होगी, न्यूमरेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी। यहाँ आ गया थ्री बाई ट्वेल्व, यहाँ आ गया फोर बाई ट्वेल्व। अब इन दोनों को कर दो ऐड, और जब भी हम ऐड करते हैं तो डिनोमिनेटर एक ही बार आता है और ऊपर वाले जो नंबर्स होते हैं वो ऐड करके आपका आंसर आ जा सकता। Now this method of addition which work for adding any number of fraction was first explicitly described in the journal by Brahmagupta. तो ब्रह्मगुप्त जो थे उन्होंने ये इसको बताया था, ये वाला जो फॉर्मूला हम कर रहे हैं in the year nineteen sixty, uh, twenty eight C E, ठीक है, कॉमन एरा से के टाइम पे ये बताया गया था। We will describe the history of the development of fraction in more detail later in chapter. So इसके बारे में और भी हम बहुत सारा कुछ पढ़ने वाले हैं आगे। अभी सिर्फ सिंपल से यहाँ पर मेथड आपको बताया गया है। पहले आपको क्या करना है, first equivalent fraction so that the fractional unit is common for all fraction. This can be done by, uh, finding a common multiple of the denominator. आप कॉमन मल्टीपल फाइंड आउट कर सकते हो डिनोमिनेटर का, या किसी भी तरह से इसको कर सकते हो। देन जो भी आंसर होगा उसमें इक्विवेलेंट फ्रैक्शन जो है सेम यूनिट के उनको आपको कर देना है add. This can be done by adding the numerator. Denominator आपका सेम रहेगा, सेम डिनोमिनेटर रहेगा एंड न्यूमरेटर्स को आपको ऐड करना है। Express the result in the lowest term if needed, और रिजल्ट को हमेशा लोएस्ट टर्म में आपको शो करना है। जैसे two by three and one by five, तो क्या करेंगे, इसका डिनोमिनेटर क्या है फाइव, तो यानी कि इसको मल्टीप्लाई कर देंगे फाइव से। इसका डिनोमिनेटर क्या है थ्री, इसको मल्टीप्लाई करेंगे थ्री से, तो ten by fifteen and three by fifteen दोनों को ऐड किया, आंसर आया three thirteen by fifteen. Same one by six and one by three. अब देखो यहाँ पर क्या है, थ्री के टेबल में सिक्स आ रहा है, यानी कि थ्री की अगर मैं मल्टीप्लाई टू से करूँ तो मुझे डायरेक्टली सिक्स मिल जाएगा, मुझे ज़रूरत ही नहीं है फिर से कि सिक्स की मल्टीप्लाई उससे करूँ। तो इसलिए क्या किया है यहाँ पर, सिर्फ जो थ्री वाला है उसको चेंज किया गया है, उसकी मल्टीप्लाई की गई है टू से, क्योंकि मैं उसको सिक्स के इक्वल लेकर आ सकती हूँ, यानी कि इस डिनोमिनेटर को मैं इसके इक्वल बना सकती हूँ बिना आपस में मल्टीप्लाई किए, ठीक है। सो इस तरह ये इजीली हो जाएगा वन बाई सिक्स, ये हो जाएगा आपका थ्री बाई सिक्स। अब आप इसको और भी कट कर सकते हो, कैसे, इसको लोएस्ट फॉर्म में लेकर आना है, सबसे छोटा। सो ये देखो क्या ये दोनों चीज़ें किसी एक टेबल में एक साथ आती हैं, आती है, किसमें आती हैं, थ्री के टेबल में। थ्री के टेबल पे थ्री कौन से नंबर पे आता है, वन पर, और सिक्स कौन से नंबर पे आता है, टू पर। सो लोवेस्ट फॉर्म इसकी क्या हो जाएगी, वन बाय टू, जो कि फाइंड आउट करनी इन्होंने बोला था ज़रूरी है। Now figure it out, फिर से आपके यहाँ पर बहुत सारे क्वेश्चन आंसर है जिनको हमें करना है कंप्लीट। नेक्स्ट है add the following fraction using Brahmagupta's method. अब देखो बिल्कुल सेम सेम है सारे, सेम सेम है तो क्या करना है, सिर्फ हमें डिनोमी-, न्यूमरेटर को ऐड कर देना है, ठीक है। Two plus five plus six कितना हो गया, थर्टीन, और डिनोमिनेटर आपका सेम रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं करना। नीचे सेकंड क्वेश्चन आपका दिया है यहाँ पर three by four plus one by three. तो इनमें कैसे करेंगे, हमें करना है एलसीएम लेना है, यानी कि इनकी जो डिनोमिनेटर है वो हमें करना है सेम। तो वो हम कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर एलसीएम ले सकते हैं या तो फोर एंड थ्री जैसे हम अभी तक लेते आ रहे थे, अभी हम जैसे ऊपर किया बिल्कुल वैसे ही, कुछ वो नहीं है उसमें। वन वन आ गया, अब इनकी कर दो मल्टीप्लाई, टू थ्री ज़ा, सॉरी टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ठीक है। या फिर दूसरा वे, अगर इन दोनों में कॉमन देखो कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है तो मतलब इसकी मल्टीप्लाई इनसे कर दो और इसकी मल्टीप्लाई इनसे कर दो, तो आंसर हो गया ट्वेल्व। अब दोनों को कर देना ऐड, आंसर आ गया थर्टीन बाई ट्वेल्व। थ्री और सिक्स था, अब देखो थ्री और सिक्स में क्या होगा, थ्री टू ज़ा सिक्स होता है ना, तो सिक्स को एज इट इज रख देते हैं और इसकी मल्टीप्लाई कर देते हैं टू से, ठीक है। तो आंसर आ गया फोर बाई सिक्स। अब इन दोनों को करना है add, four by six plus five by six, nine by six. Denominator में कुछ भी चेंज नहीं होगा, डिनोमिनेटर एज इट इज रहेगा आपका। अब इसको ऐड करना है, सो इसकी मल्टीप्लाई कर दी इससे, जब दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है उस टाइम की बात कर रही हूँ मैं यहाँ पर, थ्री और सेवन में कुछ कॉमन है, कुछ भी कॉमन नहीं है, तो इनका एलसीएम भी क्या होगा, इन दोनों की मल्टीप्लाई ही इनका एलसीएम होगा। जब भी कोई भी नंबर जिनमें कुछ भी कॉमन नहीं है, ठीक है ना, आ, मतलब कोई भी उनका जो है कॉमन फैक्टर नहीं है, तो उनका अगर आपको एलसीएम निकालना है तो उन दोनों के आपस में मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। वो क्या हो जाएंगे, को प्राइम नंबर एक तरह से आप बोल सकते हो। को प्राइम नंबर का अगर एलसीएम निकालना है तो उनकी आपस में मल्टीप्लाई कर दो, वो ही आपका एलसीएम होगा। यानी कि हमें इसको बनाना है ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन बनाने के लिए इसकी मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी सेवन से और सेवन की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी थ्री से। देन जो आंसर आएगा दोनों को कर देंगे add, twenty by twenty one.
नेक्स्ट, अब यहाँ तो तीन आ गए, इनका कैसे करेंगे? दो दो तो हमने इजी इजीली कर लिए, अब तीन तीन के लिए वही एलसीएम निकालना है हमें। फोर यहाँ करके दिखा देते हैं, फोर थ्री फाइव, पहले टू से टू थ्री टू टू ज़ा। अब देखो टू के टेबल में थ्री और फाइव नहीं आते हैं, वो उससे डिवाइड नहीं हो रहे, तो उसमें कुछ चेंज नहीं करना, उनको एज it is मैंने लिख दिया। देन हमें सबको बनाना है वन, वन एंड फाइव, फिर हमें यहाँ भी कर दिया। अब यहाँ पे देखो एलसीएम क्या आएगा, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी, तो एलसीएम हो गया सिक्सटी, यानी कि हमें इन सबको बनाना पड़ेगा सिक्सटी, वो ही इनका जो है एलसीएम होगा। तो सबको सिक्सटी बनाना है तो फिफ्टीन से मल्टीप्लाई फोर के लिए, थ्री के लिए ट्वेंटी से मल्टीप्लाई और फाइव के लिए ट्वेल्व से मल्टीप्लाई, दोनों को सबका सिक्सटी हो गया। और अगर नीचे मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर भी हमें सेम नंबर से मल्टीप्लाई करनी होती है। फ्रैक्शन में ये चीज़ बहुत ज़रूरी है। अगर आप डिनोमिनेटर से या न्यूमिनेटर से कोई नंबर के, खास करके डिनोमिनेटर से किसी नंबर की मल्टीप्लाई कर रहे हो और इक्विवेलेंट बनाना है तो न्यूमिनेटर से भी सेम मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। देन आंसर आ गया सेवेंटी सेवन बाय सिक्स। यहाँ पर हम करेंगे, देखो क्या है ये को प्राइम नंबर्स, तो एलसीएम क्या आएगा, दोनों की मल्टीप्लाई ये एलसीएम होगा फिफ्टीन। सो थ्री को फिफ्टीन बनाने के लिए फाइव से मल्टीप्लाई, फाइव को फिफ्टीन बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई, और दोनों को कर दिया ऐड। सो इस तरह से आप इजीली ये सारे क्वेश्चंस कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखो four by five, two by three, दोनों क्या है फाइव और थ्री, को प्राइम नंबर है, एलसीएम क्या आ जाएगा दोनों की मल्टीप्लाई जो कि है fifteen. So twelve by fifteen, ten by fifteen, दोनों को ऐड करेंगे ट्वेंटी टू बाई फिफ्टीन। सिर्फ न्यूमिरेटर ऐड होते हैं, डिनोमिनेटर नहीं होते हैं। दोनों क्या है को प्राइम, एलसीएम क्या आएगा दोनों की multiply forty, forty by twenty four, यहाँ भी ट्वेंटी फाइव बाई फोर्टी, दोनों को किया ऐड, आंसर आ गया forty nine by forty. Denominator में कोई चेंज नहीं होगा, सॉरी हाँ डिनोमिनेटर में कोई चेंज नहीं होगा। अब यहाँ देखो टू एंड फोर है, अब टू एंड फोर है तो क्या करना है, अब देखो ये दोनों में कॉमन मल्टीपल तो आ रहा है, कोई ना कोई तो कॉमन आ रहा है फैक्टर। अब इसमें क्या होगा, अब देखो क्या टू को फोर बना सकते हैं, पहले तो यही देखो फोर को टू बना सकते हैं, नहीं बना सकते, टू को फोर बना सकते हैं, यस टू से ही तो मल्टीप्लाई करनी है, तो हम टू को फोर बना देते हैं। सो टू को फोर बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई दोनों तरफ, देन दोनों को ऐड करना है तो एटीन प्लस फाइव ट्वेंटी थ्री। अब इनको करना है, क्या थ्री को सेवन बना सकते हैं, नहीं, सेवन को थ्री बना सकते हैं, नहीं, दोनों में से किसी को कुछ नहीं बना सकते, तो दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं, को प्राइम नंबर है ये तो ट्वेंटी वन, यानी कि सेवन की मल्टीप्लाई इससे करनी पड़ेगी और थ्री की मल्टीप्लाई इससे करनी पड़ेगी, एंड देन कर देना है ऐड, आंसर आ जाएगा sixty two by twenty one.
नेक्स्ट आपका क्वेश्चन दिया है यहाँ पर, इनको करना है तो क्या करेंगे? एलसीएम लेंगे, जो हमने ऑलरेडी पहले भी लिया था, यहाँ पे एलसीएम अगर आप लोगे सो एलसीएम आ जाएगा आपका सिक्सटी। एलसीएम क्या होता है? ये निकालने के बाद इन सब की करनी होती है मल्टीप्लाई, ठीक है, ये जो बाहर आते हैं जिन जिन से हमने डिवाइड किया था, मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी आएगा। अब सबको बनाना है सिक्सटी, सिक्सटी बनाने के लिए आपको देखना पड़ेगा कि जो ये एलसीएम है, जो ये नीचे वाले डिनोमिनेटर है, इनकी किससे मल्टीप्लाई करें कि सिक्सटी बन जाए। सेम यहाँ पर थ्री फाइव और seven, three five and seven LCM लिया, एलसीएम यानी कि three into five into seven one zero five, ये हो गया एलसीएम। अब इन सबको बनाना है वन ज़ीरो फाइव, तो वन ज़ीरो फाइव बनाने के लिए इसकी मल्टीप्लाई थर्टी फाइव से होगी, इसकी ट्वेंटी वन से होगी और इसकी होगी फिफ्टीन से। टू फोर एंड सिक्स, इसका एलसीएम निकाला तो एलसीएम आ गया ट्वेल्व। टू को ट्वेल्व बनाना है तो सिक्स से मल्टीप्लाई दोनों तरफ होगी, फोर को ट्वेल्व बनाना है तो थ्री से मल्टीप्लाई ऊपर नीचे दोनों जगह पर होगी, सिक्स को ट्वेल्व बनाना है तो टू से मल्टीप्लाई दोनों जगह पर। देन कर दिया हमने add. Now Rahim mix two by three litre of yellow paint with three by four litre of blue paint to make it green. What is the volume of the green paint he has made? मतलब हमें इन दोनों को करना है, कर देना है ऐड। ऐड करने के लिए हमें क्या चाहिए? दोनों का एलसीएम चाहिए। एलसीएम आ गया हमारा ट्वेल्व, यानी कि दोनों को हमें क्या कर देना है, पहले ट्वेल्व बनाना है। ट्वेल्व बनाने के बाद आंसर में हमें दोनों को कर देना है ऐड, जो कि आ गया सेवनटीन बाई ट्वेल्व। अब इसको चाहो तो हम जो है मिक्स फ्रैक्शन में भी लिख सकते हैं। सॉरी ट्वेल्व है ना, ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व फाइव, तो ये एज इट इज़ डिनोमिनेटर आपका नीचे जैसे पहले था वैसे के वैसे, और रिमाइंडर आ जाता है आपका ऊपर, सो आंसर आ जाएगा ये। नेक्स्ट है Geeta bought two by five metre of lace and Shamin bought three by five four metre of same lace to put a complete border on a table cloth whose perimeter is one metre long. Find the total length of the lace they both have bought together. अब दोनों ने जितनी ली है वो आपको बताना है, और क्या वो उसके लिए कंप्लीट रहेगी या नहीं। सो, दोनों ने टोटल कितनी ली, टोटल का मतलब हो गया ऐड करना है, यानी कि इन दोनों को क्या करना है, इन दोनों का आपको आ, मतलब इक्वल करना है। ये दोनों क्या है, को प्राइम नंबर है ना, दोनों में कुछ भी कॉमन नहीं है, तो इनका एलसीएम क्या आएगा, दोनों की मल्टीप्लाई, यानी कि इसको ट्वेंटी बनाना और इसको भी ट्वेंटी बनाना है। इसको ट्वेंटी कैसे बनाएंगे, फोर से मल्टीप्लाई करके, और ये ट्वेंटी कैसे बनेगा, फाइव से मल्टीप्लाई करके। So eight by twenty, fifteen by twenty. उसके बाद क्या कर देना है, इनको करना है ऐड। तो जब हमने इनको ऐड किया, डिनोमिनेटर तो एज इट इज़ रहेगा, उसमें तो कुछ नहीं होगा, और ये हो गया ट्वेंटी थ्री बाई ट्वेंटी। अब वो जो पेरीमीटर था वो था वन मीटर जो टेबल है, ओके, उस पर हमें लगानी है लेंथ, लेस लगानी है। सो ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी थ्री। अब ये क्या हो गया, वन मीटर से ज़्यादा है ना, क्योंकि वन तो होल तो हमारे पास आ गया और इतना एक्स्ट्रा है, तो यानी कि ये वन मीटर से ज़्यादा है और ये जो है सुफिशिएंट है जितना हमें बॉर्डर चाहिए उसके लिए। नेक्स्ट आता है सब्ट्रैक्शन कैसे होगा। सो जैसे अब हमने ऐड किया है वैसे ही होगा आपका सब्ट्रैक्शन, यानी कि फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, डिनोमिनेटर को सेम करना है एंड then उसमें से उतने पार्ट माइनस कर देने हैं। जैसे six, six by seven, four by seven, so यानी कि जो सिक्स पार्ट थे उसमें से फोर पार्ट्स आपको कट कर देने हैं। कितने पार्ट्स बने? टू। सो आंसर आएगा टू बाय सेवन। ठीक है, जो टोटल पार्ट्स होंगे उसमें से आपको बाकी के पार्ट्स कट कर देने हैं। सेम यहाँ पर आपको इनको करना है। Five by eight minus three by eight, same eight है, फाइव माइनस थ्री, डिनोमिनेटर जब सेम है तो कुछ भी नहीं करना है उसमें, एज इट इज़ लिखो और जो न्यूमिनेटर है उसको सब्ट्रैक्ट कर दो। One by four, seven by nine and five by nine दिया है, सब्ट्रैक्ट किया two by nine, ten and one, nine by twenty seven. अब ये हो सकता है नाइन के टेबल में ही आते हैं दोनों, नाइन के टेबल में नाइन आता है वन पर और ट्वेंटी सेवन आता है थ्री पर। सो इस तरह से इसको कर सकते हो। Subtraction of fraction with different fractional unit of denominator. तो अब डिफरेंट होगी तो कैसे करेंगे, सेम सेम है तो बहुत ईजी हो गया। देखो सेम सेम है, एट हो गया, फाइव माइनस थ्री टू, सिर्फ आपको ऊपर वाले को करना है, seven minus five two, denominator को आपको कुछ नहीं करना है, वो एज इट इज रहेगा, सिर्फ न्यूमिनेटर को आपको सब्ट्रैक्ट या एडिशन करना है। ओके, अब देखो यहाँ पर क्या है, अगर डिफरेंट यूनिट है, डिफरेंट यूनिट है तो जो हमने फॉर्मूला अभी लगाया वही हमें लगाना है। कॉमन मल्टीपल हमें फाइंड आउट करना है, किसका, डिनोमिनेटर का हमें कॉमन मल्टीपल फाइंड आउट करना है। और डिनोमिनेटर का अगर कॉमन मल्टीपल नहीं मिलता है तो जो दोनों के डिनोमिनेटर है उनको उसके दूसरे वाले से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे थ्री और फोर था तो दूसरे वाला हमारा क्या था, थ्री, ठीक है, इसकी मल्टीप्लाई इन दोनों से कर दी, क्या आ गया नाइन बाई ट्वेल्व। सेम इसी तरह से टू बाई थ्री की मल्टीप्लाई इसके डिनोमिनेटर से की, आंसर क्या आ गया एट बाई ट्वेल्व। दोनों सेम हो गए। अब करना है सब्ट्रैक्ट, सब्ट्रैक्ट करने के बाद आंसर क्या आ गया वन बाई ट्वेल्व। सेम यहीं पर सेम जो हमने अभी पहले पढ़ा था एडिशन के लिए, वैसे ही यहाँ पर सब्ट्रैक्शन के लिए भी ब्रह्मगुप्ता का मेथड है। Convert the given fraction into equivalent fraction with the same fractional unit, जिसे हम बोलते हैं सेम डिनोमिनेटर के according. Carry out the subtraction of fraction having the same fractional unit. Now this can be done by subtracting the numerator and keeping the same denominator. Denominator को हमेशा आप सेम रखोगे, न्यूमरेटर आपका सब्ट्रैक्ट होगा एंड देन उसको लोएस्ट टर्म में आपको लेकर आना है। अब आ गए इसके क्वेश्चन आंसर्स। अब फिर से हमें जो है इनको करना है सब्ट्रैक्ट। अभी तक हम एडिशन कर रहे थे, अब सब्ट्रैक्ट करना है। सो फिफ्टीन फिफ्टीन सेम है तो कुछ भी करने की ज़रूरत हमें यहाँ पर नहीं है, डायरेक्ट हम सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं न्यूमरेटर को। दोनों एक ही टेबल में आ रहे हैं, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो आंसर रहेगा इसका वन बाय थ्री।
दूसरा two by five and fifteen क्या मैं फाइव को फिफ्टीन बना सकती हूँ? सबसे पहले ये चेक करूँ, क्या फाइव को फिफ्टीन बना सकते हैं? यस थ्री से मल्टीप्लाई करके इजीली बना सकते हैं, जो मैंने बना दिया। अब इनको कर देंगे सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट करने के लिए क्या करना है? डिनोमिनेटर आपका एज इट इज़ रहेगा न्यूमिरेटर को सिर्फ़ घटाना है। जब भी ऐड एंड सब्ट्रैक्शन होगा so numerator as it sorry denominator as it is रहेगा न्यूमिरेटर में ही एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन होगा। Next five by six and four by nine इसका तो एलसीएम निकालना पड़ेगा। सिक्स एंड नाइन हो गया। सो थ्री से थ्री टू ज़ा सिक्स थ्री थ्री ज़ा नाइन टू पर एंड then three three to ज़ा सिक्स सिक्स थ्री ज़ा एटीन तो एलसीएम आ गया एटीन तो दोनों को क्या बनाना पड़ेगा? एटीन सिक्स को एटीन बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई नाइन को एटीन बनाने के लिए टू से मल्टीप्लाई और जिसकी डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई होगी, उसी की हमें ऊपर भी मल्टीप्लाई करनी है। एंड आंसर आने के बाद हमें कर देना है सब्ट्रैक्ट सो आंसर हो गया फोर सेवन बाई एटीन इसी तरह से ये दिया हुआ, अब देखो ये दोनों क्या है? को प्राइम नंबर है तो एलसीएम क्या रहेगा? दोनों की मल्टीप्लाई यानी कि six so two by three है। अब टू बाई थ्री था, इसको मुझे बनाना है सिक्स तो क्या करना पड़ेगा? दोनों तरफ़ टू से मल्टीप्लाई क्योंकि मुझे सिक्स चाहिए नीचे। यहाँ पर वन बाई टू है, मुझे इसको बनाना है सिक्स तो थ्री से multiply so four by six by three by six हो गया सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आंसर आएगा वन बाई सिक्स तो इस तरह से इसको कर सकते हो। नेक्स्ट है सेम uh, उसी तरह से जैसे अभी हम कर रहे थे, दोनों देखो thirteen by four and ten by three है, लेकिन इसमें क्या दिया है? Thirteen by four from ten by three यानी कि टेन बाई थ्री में से हमें थर्टीन बाई फोर को सब्ट्रैक्ट करना है, ठीक है? सबसे पहले तो ये देखो, ये दो, दोनों क्या है? को प्राइम नंबर एलसीएम क्या रहेगा? ट्वेल्व दोनों के मल्टीप्लाई। अब मुझे इन दोनों को बनाना है ट्वेल्व इसको बनाने के लिए फोर से मल्टीप्लाई और इसको ट्वेल्व बनाने के लिए थ्री से मल्टीप्लाई। फिर जो भी आंसर आएगा दोनों को कर देंगे सब्ट्रैक्ट एलसीएम लेकर एलसीएम लिया हमने twelve forty minus thirty nine one by twelve. Same यहाँ पर हमें ट्वेंटी थ्री में से एटीन बाई फाइव को करना है सब्ट्रैक्ट। ये क्या बोल रहे हैं? Eighteen by five from twenty three by three यानी कि इसमें से करेंगे इसको सब्ट्रैक्ट। अब देखो फाइव और थ्री क्या है? को प्राइम नंबर है, एलसीएम क्या रहेगा? दोनों की मल्टीप्लाई। सो, यानी कि अब इसको फिफ्टीन बनाना है तो फाइव से मल्टीप्लाई, इसको फिफ्टीन बनाना है तो थ्री से मल्टीप्लाई। ओके एंड then जो भी आंसर आएगा दोनों को कर देंगे सब्ट्रैक्ट, आंसर आ गया सिक्सटी वन बाय फिफ्टीन। उसके बाद यहाँ पर तो सब सेम सेवन सेवन ही दिया तो एलसीएम लेने की ज़रूरत ही नहीं है, डायरेक्ट फोर्टी फाइव में से ट्वेंटी नाइन माइनस करेंगे, आंसर आएगा सिक्सटीन बाय सेवन।
उसके बाद आपका क्वेश्चन दिया है, Jaya school is seven by ten kilometre from her home. She took an auto for one by two kilometre for her home daily and then walk the remaining distance to reach her school. How much does she walk daily to reach the school? अब देखो सेवन बाई टेन किलोमीटर है, वन बाई टू के लिए वो ऑटो ले रही है। हमें बताना है और कितना बच गया, यानी कि इतना रास्ता है। फॉर एग्जाम्पल ये उसका घर है और यहाँ से लेकर यहाँ तक उसने ऑटो लिया, अब कितना रास्ता और बच गया, तो यानी कि अगर टोटल में से मैं ये वाला पार्ट घटा दूँ तो मुझे आंसर मिल जाएगा, यानी कि सेवन बाई टेन में से हम सब्ट्रैक्ट करेंगे वन बाई टू को। अब देखो क्या टू को मैं टेन बना सकती हूँ? यस, तो फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, दोनों को टेन बन गया। अब कर देंगे सब्ट्रैक्ट, आंसर आ गया one by two by ten आएगा, लेकिन इसको शॉर्टेस्ट फॉर्म में, लोएस्ट फॉर्म में आपको लेकर आना है। टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, इस तरह से कर सकते हो। तो कितना हो गया, वन बाय फाइव किलोमीटर उसको हर रोज चलना पड़ता है। Then Jeevika takes ten by three minutes to take a complete round of the park. तो एक पार्क है, उसको घूमने के लिए वो पूरा कितने टाइम लगाती है, टेन बाई थ्री मिनट्स। और उसकी जो फ्रेंड है वो लगाती है थर्टीन बाई फोर मिनट्स। अब आपको बताना है किसका टाइम कम है, तो कैसे फाइंड आउट करेंगे किसका टाइम कम है? एलसीएम लेंगे पहले, देखो टेन बाई थ्री और फोर बाई थ्री, इनको इक्वल करेंगे ना सबसे पहले, तो इनका क्या है, डिनोमिनेटर को इक्वल करना है। तो डिनोमिनेटर कैसे इक्वल कर सकते हैं, दोनों की आपस में मल्टीप्लाई कर दो, ये फोर वाले की इससे मल्टीप्लाई, ये थ्री वाले की इससे मल्टीप्लाई, डिनोमिनेटर इक्वल हो गया। अब देखो किसका बड़ा है, इसका बड़ा है, यानी कि टेन बाई थ्री का बड़ा है। सो that means Namita जो है उसको कम टाइम लगता है जीविका से, ओके। और कितना कम लगता है उसके लिए क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट करके देख लेंगे, जो कि है one by twelve minutes. Now अब थोड़ी सी हिस्ट्री हम पढ़ लेते हैं इसकी। Do you know what a fraction was called in in ancient time, in sorry ancient India में इसको क्या बोला जाता था? It was called भिन्न। क्या बोलते थे? भिन्न बोला जाता था इसे संस्कृत में, which mean broken, यानी कि अलग अलग कर देना, तोड़ देना। It was also called भंग और अंश, मीन्स पार्ट और पीस। ठीक है, इसे क्या बोला जाता था? या तो भाग और अंश भी बोला जाता था, जिसका मतलब होता था पार्ट और piece. The way we write fraction today globally originated in India. और जैसे हम फ्रैक्शन लिखते हैं वो बहुत पहले से ही इंडिया में थी और वैसे ही हम यूज करते थे। In ancient India mathematical text such as Bakhshali manuscript from around the year of 300 CE, when they wanted to write 1 by 2, तो they wrote is at 1 by 2, which is indeed very similar to way we write it today. तो उसमें जब वन बाई टू ने लिखना था, हाफ लिखना था, तो ऐसे ही लिखा जैसे हम आज लिखते हैं। This method of writing and working with fraction continue to be used in India. और फ्रैक्शन को हमेशा से इसी तरह से लिखा जाता है for the next next several century, including the Aryabhata. Aryabhata के टाइम पर भी था, ब्रह्मगुप्ता के टाइम पर भी थी, श्री धनाचार्य के टाइम पर भी था और महावीराचार्य के टाइम पर भी सेम इसी तरह से जो है फ्रैक्शंस को लिखा जाता था। The line segment between the numerator and denominator in, ये जो लाइन बनाई जाती है इन दोनों के बीच में, and in the other fraction was later introduced by the Moroccan mathematician. तो बाद में जो है अल हसर जो थे ट्वेल्थ सेंचुरी में, उन्होंने ये लाइन के बारे में बताया, इस लाइन के बारे में नहीं पता था हमें, तो ये लाइन जो है उन्होंने बताई थी। Over the next few centuries the notation then spread to Europe and around the world, और धीरे धीरे ये पूरी दुनिया में फैल गई। Fraction has also been used in other culture such as the ancient Egypt and Babylonian civilization, but they primarily used only fractional unit. This is fraction which one in the numerator. लेकिन वहाँ पर क्या होता था, सिर्फ फ्रैक्शनल यूनिट की, यूज़ की जाती थी, मतलब वहाँ पर सिर्फ वो फ्रैक्शन यूज़ की जाती थी जिनका न्यूमरेटर सिर्फ वन होता था, दूसरे न्यूमरेटर वाली फ्रैक्शंस उस टाइम पे वहाँ पर यूज़ नहीं होती थी। More general fraction were expressed as sum of fractional unit, now called Egyptian fraction. Writing numbers as a sum of fraction 19 by 24 को इस तरह से लिख सकते हैं, can be quite an art and leads to beautiful puzzle. We will consider one such puzzle. हम इसी तरह से एक पजल देख भी सकते हैं। General fraction where the numerator is not necessary one. अब जनरल फ्रैक्शन क्या होती है, जहां पर हमें जो है न्यूमरेटर का वन होना जरूरी नहीं है, न्यूमरेटर कुछ भी बन सकता है, कोई भी नंबर हो सकता है। वह फर्स्ट इंट्रोड्यूस्ड इन इंडिया, और ये वाली फ्रैक्शन कहाँ पर यूज हुई, कहाँ पर बताई गई सबसे पहले इंडिया में, जिसमें बताया गया कि ज़रूरी नहीं कि फ्रैक्शन में जो न्यूमरेटर है आपका वन ही रहे, वो कोई भी नंबर हो सकता है। Along with their rule of arithmetic operation like addition, subtraction, multiplication and even division of fractions. तो जो रूल थे फ्रैक्शंस रिलेटेड एडिशन के, सब्ट्रैक्शन के, मल्टीप्लिकेशन के, वो सब भी जो है वहाँ पर बताए गए, और ये सब पहले सबसे पहले इंडिया में ही था। The ancient Indian territories called the Sulba Sutra show that even during Vedic times Indian had discovered the rule of operation with fraction. तो जिससे पता चलता है कि वैदिक टाइम से ही लोगों को पता था कि फ्रैक्शंस को कैसे ऐड करना है, मल्टीप्लाई करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, तो उन्हें सब कुछ पता था पहले से। General rule and procedure for working with and computing with fraction were first codified formally and in a modern form by Brahmagupta. So, uh, मतलब हमारे वैदिक टाइम में ऑलरेडी लिखा हुआ था या बताया गया था, लेकिन इसको फॉर्मली इंट्रोड्यूस किया था ब्रह्मगुप्ता ने आज के टाइम में या मॉडर्न टाइम में आप बोल सकते हैं, मॉडर्न फॉर्म में। Brahmagupta's method for working with and computing with fraction are still what we use today. तो ब्रह्मगुप्ता का जो मेथड था वो हम आज भी यूज कर रहे हैं। For example, Brahmagupta described how to add and subtract fraction as follow. तो उन्होंने बताया कि किस तरह से ऐड एंड, अ, जो है आपको सब्ट्रैक्ट करना है फ्रैक्शंस को।
By the multiplication of numerator and denominator for each of the fraction by the other denominator, कि दूसरे डिनोमिनेटर से हम पहले वाले को मल्टीप्लाई करेंगे, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दोनों को, देन उसको जो है रिड्यूस फॉर्म में लिख देंगे। This, uh, then in the case of addition, इसी तरह से एडिशन के केस में द न्यूमरेटर, न्यूमरेटर में क्या होगा, ऐड हो जाएँगे आपके, ठीक है, और in the case of subtraction जो न्यूमरेटर है वो सब्ट्रैक्ट हो जाएँगे। The Indian concept and method involving fraction were transmitted to Europe via the Arab over the next few centuries and they came into general use in Europe in around 17th century and then spread worldwide. So ये इंडियन कॉन्स्टिट्यूट जो है ये अर-, अरब से होते हुए यू-, यूरोप की तरफ गए, देन जो है इसी तरह से आगे आगे बढ़ते हुए पूरी दुनिया में ये फैल, फैल गए थे। Now it is easy to add a fractional unit to obtain sum 1 if one uses the same fraction unit. जैसे one by two, one by two add किया तो थ्री वन आ गया, वन बाई थ्री थ्री को ऐड किया तो वन आ गया, इसी तरह से आगे आप कर सकते हो। However, can you think of a way to add fractional unit that are all different to get 1? क्या आप ऐसों को ऐड कर सकते हैं जिनका सबका ही 1 से अलग आ रहा है? It is not possible to add, ये पॉसिबल नहीं है to different fractional unit to get 1। अलग अलग डिफरेंट, अ, फ्रैक्शन को यूज करके आंसर 1 आना, जैसे one by two and one by three को ऐड करके आपका आंसर 1 नहीं आ सकता है। The reason is that one by two is the largest fractional unit, क्यों वन बाई टू जो है सबसे बड़ी जो है फ्रैक्शनल यूनिट है 1 के लिए। To get different fractional unit और फ्रैक्शनल यूनिट फाइंड आउट करने के लिए we would have to replace the least one of the one by twos with some smaller fraction. और इसके लिए अगर हमें करना है तो उसको और छोटे-छोटे पार्ट में तोड़ना पड़ेगा, जैसे इस तरह से इसका आंसर आपका 1 आ सकता है। Then it is not possible for two different fractional unit, लेकिन सिर्फ दो फ्रैक्शनल यूनिट से हम ये नहीं कर सकते हैं। We can try to look instead for a way to write 1 as the sum of 3 different fractional unit. 3 different fractional unit से हम ये कर सकते हैं, जैसे इनको हम करेंगे तो आंसर 1 आ जाएगा, लेकिन अगर आप सिर्फ दो ही यूनिट लोगे, दो ही फ्रैक्शन लोगे तो उससे आंसर आपका 1 नहीं आएगा। Can you find 3 different fractional unit that has add up to 1? जैसे कि ये हो गया one by three, one by three, one by three. इसी तरह से one by two plus one by four plus one by four, इनको ऐड करके हमारा आंसर क्या आएगा, 1। Now this is different form, uh, from one by two is it replace by one by three. अब इसको रिप्लेस कर दिया वन बाई थ्री से, ठीक है। So 2 of the fraction must be one by two and one by three. What must be the third fraction? तो तीसरी फ्रैक्शन हम क्या ले सकते हैं, वन बाई सिक्स ले सकते हैं, उससे भी आंसर क्या आ जाएगा आपका 1 आ जाएगा। जैसे पहले हमने वन बाई टू लिए, एक पार्ट ले लिया, देन दो पार्ट हमने इसके ले लिए, अब तीन पार्ट हमारे इसके हो रहे हैं, तो एक पार्ट तो हमारा किसका होगा, 6 का भी तो होना चाहिए, तभी तो हमारा आंसर आएगा।
Now can you find four different fractional unit that up to add up to one? क्या वो वन तक ऐड हो सकती हैं? तो अलग अलग तरह से हो सकती है, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। नेक्स्ट आता है आपका समरी पार्ट्स क्या है। फ्रैक्शन क्या होते हैं? इक्वल शेयर्स होते हैं। When a whole number of unit is divide into equal parts are shared equally a fractional result. Fractional unit क्या होती है? When one whole basic unit, जब एक बेसिक यूनिट को डिवाइड किया जाता है इक्वल पार्ट्स में तो उसे क्या बोलते हैं? फ्रैक्शनल यूनिट। हर एक पार्ट फ्रैक्शनल यूनिट जो है बोला जाता है। Reading fraction, in a fraction such as five by six is as five by six, तो फाइव उसमें न्यूमरेटर होता है and six is called denominator. Mix fraction, mix fraction में क्या होता है? एक तो होल नंबर होगा और बाकी का फ्रैक्शनल पार्ट होगा। Number line, fraction can be shown on a number line. Every fraction has a point associated with it on the number line. So हर एक पॉइंट जो है फ्रैक्शन से रिलेटेड जो होता है या बिना फ्रैक्शन से रिलेटेड है वो नंबर लाइन पे आपको दिखेगा। Equivalent fraction, when two or more fraction represent the same share और नंबर, जब दो या ज़्यादा फ्रैक्शन जो है सेम शेयर या नंबर दिखा रहे हैं तो उन्हें हम क्या बोलते हैं? Equivalent fractions. Lowest term, a fraction whose numerator and denominator have no common factor other than one is called the lowest term और इन इट्स सिंपलेस्ट फॉर्म। उसे सिंपलेस्ट फॉर्म भी बोला जाता है और लोएस्ट टर्म भी बोला जाता है। तो ऐसी फॉर्म जिसको आप और भी ज़्यादा कट नहीं कर सकते या उससे ज़्यादा इनके कॉमन फैक्टर और नहीं आ सकते, सिर्फ वन आएगा। जैसे इसको डिवाइड करने वाला है वन और थ्री, इसको डिवाइड करना है वन टू एंड फोर, तो कॉमन फैक्टर क्या है दोनों का? वन। तो जिनका कॉमन फैक्टर जो है वन आता है वो होते हैं उसका लोएस्ट टर्म, मतलब फ्रैक्शन में। ब्रह्मगुप्त मेथड ऑफ एडिंग, तो उसमें क्या करना होता है? One adding fraction, convert them into equivalent fraction with the same fractional units, यानी कि सेम डिनोमिनेटर से आपको उनको करना है। देन जो न्यूमिरेटर में नंबर होगा उसको आपको कर देना है ऐड। सेम यहाँ पर डिनोमिनेटर को सेम रखना है, उसमें कोई चेंज नहीं करना है, ना ही उसे ऐड करना है, ना ही उसे सब्ट्रैक्ट करना है। सेम आपको सब्ट्रैक्टिंग में करना है, डिनोमिनेटर को सबसे पहले आपको करना है सेम, उसकी फ्रैक्शनल यूनिट सेम कर देनी है। देन उसको जो है क्या करना है, आपको सब्ट्रैक्ट कर देना है, किसको? सिर्फ न्यूमिरेटर को। डिनोमिनेटर सेम रहेगा, उसमें आपको कोई भी चेंज नहीं करना है। इसके साथ ही आपका ये चैप्टर हो जाता है कंप्लीट। कोई भी डाउट है तो आप बता सकते हैं। That's all for today and please like share and subscribe. Thank you.